नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S C notes में। तो कैसे हो सब लोग? आशा है सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। सभी लोग आ जाओ, उम्मीद है आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल गई होगी, तो जल्दी से आ जाइए लाइव, फिर शुरू करते हैं आज की क्लास। कैसे हो सभी, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, फिर हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास। चलो खुल जाओ, चलो खुल गया। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि हम लोगों की जो UPTET की क्लास है वे नई बैच लॉन्च हो चुकी है। उसके लिए आप लोगों को करना क्या है, एकदम सिंपल सा प्रोसेस में बता दे रहा हूँ। नमस्कार, गुड इवनिंग सभी को, जय हिंद। कैसे हो सब लोग? एकदम बढ़िया। चलिए तो देखिए, सबसे पहले करना है कि आप लोग को ऐप इंस्टॉल कर लेना है Play store पर। अगर इंस्टॉल कर रखा है तो और अच्छी बात है, ओपन करिएगा। इंस्टॉल करने के बाद रजिस्ट्रेशन वगैरह कर लीजिएगा। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको क्या मिलेगा, रजिस्ट्रेशन करने के बाद इस तरीके से आपको पहला होम पेज मिल जाएगा, ठीक है, इसी सेम तरीके से। तो इसमें आपको यहाँ पे जो बैनर दिख रहा है ना, मिशन UPTET 25 जुलाई, इस पे क्लिक करना है। इस बैनर पे आपको क्लिक करना है। जब भी इस बैनर पे आप क्लिक करेंगे तो आपको कोर्स दिख जाएगा और कोर्स में क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से आपको क्या मिल जाएगा, इंटरफेस मिल जाएगा। तीसरा स्टेप क्या है कि अपने कोर्स में जाकर बाई नाउ पे क्लिक करके अपनी पढ़ाई शुरू करिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने से पहले यहाँ पर आप लोगों के लिए कुछ है, तो यहाँ पर कूपन कोड लिखा हुआ है व्यू ऑल करके। तो कूपन कोड पे जब आप क्लिक करेंगे तो पहले 100 स्टूडेंट्स के लिए जो इस बैच में एडमिशन लेंगे उनके लिए टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ है। तो जिनको भी एडमिशन लेना है वे जल्दी से जल्दी इसमें एडमिशन ले सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं। This is for basically UPTET 25 जुलाई को जो एग्ज़ाम है उसके लिए तैयार रहें। शुरू करते हैं आज की क्लास। कुछ लोग कह रहे थे सर यूपीएसआई की बात क्या होगी और अदर कोर्सेज का क्या होगा, तो उसके लिए भी टेंशन ना लेना, जल्द ही हम लोग लॉन्च करेंगे। SUPERTET के लिए भी कोर्स लॉन्च हो चुका है। मैं एकदम बढ़िया हूँ, आप सब कैसे हो? बहुत अच्छा लगा। SUPERTET पास हो जाऊँगा कि नहीं? देखो मेहनत करोगे बिल्कुल पास हो जाओगे, कोई इसमें संदेह नहीं है, ठीक है। चलिए तो शुरू किया जाए क्लास। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, इसका नंबर नहीं पढ़ा है इसमें, चलिए कोई बात नहीं। गुण ना दे गुड़ की, गुण ना दे गुड़ की, अगर गुड़ ना दे, गुड़ जानते हो ना, खाने वाला गुड़, अगर गुड़ ना दे तो गुड़ की बात तो कर, इसका गुड़ सी बात तो कर। इसका मतलब क्या होता है कि अगर तुम कुछ लोग कहते हैं ना कि यार तुम इंसान देखने में खराब लगते हो तो कम से कम बातें तो अच्छी किया करो, मतलब शक्ल नहीं अच्छी तो क्या बातें भी अच्छी नहीं करोगे? कुछ इस तरीके से कुछ लोग डायलॉग मारते हैं कि तुम्हारी शक्ल खराब है तो बातें तो अच्छी किया करो। तो ये वही चीज़ है कि गुड़ ना गुड़ ना दो तो गुड़ की बात तो करो, उसके जैसी मीठी बातें तो करो। ठीक है, नमस्कार जी। अभी भी आप लोगों में से मतलब संख्या कम है आप लोगों की। नोटिफिकेशन आई कि नहीं आई? नोटिफिकेशन आ गई या नहीं आई? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो देखो आवाज़ बढ़ाएँ, आवाज़ कम क्यों लग रही है आप लोग को? क्या सभी लोग को आवाज़ कम लग रही है या आवाज़ ठीक है? आ, मेरे ख्याल से आवाज़ तो ठीक है, आवाज़ में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, एकदम परफेक्ट है। आ गई है नोटिफिकेशन। वेट, मैं भी एक मिनट आवाज़ चेक कर लूँ कि क्या समस्या है आवाज़ के साथ। मेरे ख्याल से आवाज़ तो ठीक है, आवाज़ में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आवाज़ ठीक तो लग रही है यार, आवाज़ सही आ रही है। आप लोग ईयरफोन यूज़ किया करो, अगर ज़्यादा दिक्कत है ना तो ईयरफोन यूज़ किया करें। परफेक्ट है आवाज़, धन्यवाद। आवाज़ ठीक है। कुछ लोगों को कम लग रही होगी तो थोड़ा वॉल्यूम फुल कर लें, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न संख्या दूसरा, निम्न विकल्पों में से सही विकल्प चुनना है। पूछा क्या है? पुनर्जागरण का सही मतलब, मतलब लिखा कैसे जाएगा? वर्तनी शुद्धि। वर्तनी शुद्धि से आप लोग को एक से दो क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा, तो कोशिश किया करिए उच्चारण सही करें। कुछ लोग पूछते हैं सर वर्तनी शुद्धि वाला किया कैसे जाए, इतने सारे शब्द हैं पहचानेंगे कैसे? तो भैया जितने शब्द हैं उनका उच्चारण आप सही करेंगे, शुद्ध करेंगे तो आप लिखने में भी शुद्ध शुद्ध करेंगे। जिस तरीके से पुनर्जागरण, तो पुनर् फिर जागरण, पुनर्जागरण, पुनर्जागरण है, पुनर्जागरण है, तो ये पूर्ण जागरण है। इसको पढ़ेंगे तो इसको क्या पढ़ेंगे? पूर्ण जागरण। तो हम लोग पढ़ेंगे, जब भी कोई भी शब्द होगा तो उसको हम लोग पहले पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे क्या है, पुनर्जागरण, तो यहाँ पर आंसर मिलेगा सी के साथ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है, जहाँ उपमा अलंकार, उपमा माने समझते हो ना, जहाँ सीटी सीटी वगैरह, जहाँ सा और सी आ जाए तो वहाँ पर क्या है, उपमा। जिस गली से उपमा निकलती है वहाँ लड़के सीटी मारते हैं। इससे आप लोग याद रखेंगे सा और सी से। ठीक है, तो सा और सी से याद रखेंगे, उपमा अलंकार का एक प्रॉपर उदाहरण है। चलिए ठीक है आवाज, धन्यवाद। और बताइए, विज्ञापन कराते, किस चीज़ का विज्ञापन?
चलो इसमें बताना है कि कौन सा अलंकार है। उपमा अलंकार हम बात करेंगे, जानते हो पहली बात तो ये अलंकार क्यों दिया हुआ ऑप्शन में, मुझे नहीं समझ में आ रहा है इसका। अर्थालंकार, शब्दालंकार, उभयालंकार। देखो उभयालंकार हम लोग पढ़ते नहीं है, ये है अर्थालंकार, जिसमें अर्थ के आधार पर अलंकार होता है वहाँ पे होता है अर्थालंकार। शब्दालंकार तीन ही होते हैं, वो तो आप लोग को रट गया है, इसकी कोई बात ही नहीं है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार, दिए गए विकल्पों में से स्तुति शब्द का विलोम बताना। देखो स्तुति मतलब क्या होता है, किसी की प्रशंसा करना, ठीक है। कहते हैं ना शिव की स्तुति करो, भगवान की स्तुति करो, है ना, अपने इनकी उनकी स्तुति करो। तो स्तुति करने से क्या होता है, लाभ मिलता है, लोग मान जाते हैं जल्दी, ठीक है। तो स्तुति करनी चाहिए। तो जब स्तुति करते हैं हम लोग तो वहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर इसका विलोम निकालेंगे तो स्तुति का विलोम क्या मिल जाएगा, जल्दी से स्तुति का विलोम क्या मिल जाएगा। कमेंट कम आ रहा है, स्लो आ रहा है आप लोगों का, थोड़ा तेजी से कमेंट करिए। ऊर्जा ऊर्जा कम है आप लोगों के अंदर, अभी लग रहा है कि ऊर्जा में कमी है, थोड़ा सा ऊर्जा बढ़ाओ। रात आते आते सारी ऊर्जा खत्म हो जाती है आप लोगों के अंदर, हैं। संख्या भी कम है, 500 ही वो अभी तक, बढ़ना चाहिए ना ऊर्जा। यहाँ पे क्या हो गया, निंदा, ठीक है। इसमें स्तुति का विलोम क्या मिल गया हमें, निंदा मिल गया, आंसर मिला सी के साथ। गुड, बहुत सुंदर। जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाती है वे क्या कहते हैं, ये हमने कई बार बता रखा है, समझा रखा है आप लोग को, तो बताएंगे जल्दी से। 501 लोग लाइव है, गजब ये संख्या है। मेरे साथ ऐसा होता है, मैं जब भी संख्या देखता हूँ तो कुछ ना कुछ मुझे ऐसे ही दिखेगा। पाँच सौ बीस, पाँच सौ एक जैसे अभी दिख रहा है, फिर कभी चार पाँच सौ पैंतालीस दिख जाएंगे, उसके बाद सात सौ छियासी दिख जाएंगे, कभी चार सौ बीस दिख जाएंगे, कभी एक हज़ार आठ दिख जाएगा, ऐसा करके मुझे नंबर्स दिखता है। ऐसे भी मैं लाइक की तरफ देखूँ तो दो सौ ग्यारह दिख रही है मुझे लाइक, क्या बात। आप लोग ऐसे सीक्वेंस में चलते हो। विशेषण का देखो, विशेष क्या होता है, विशेषण जिसकी विशेषता बताए उसको क्या कहते हैं, विशेष्य। ये मैंने आप लोग को कई बार पढ़ाया है, ठीक है। विशेषण जिसकी विशेषता बताता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं विशेष्य। आंसर क्या मिला हमें, ऑप्शन नंबर डी के साथ। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर छः, दिए गए विकल्पों में से गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा है? गोष्ठी का पर्यायवाची, तो जल्दी से बताएंगे। शुभ होता है, अच्छा चलिए इसका बताइए छठवें नंबर का, जल्दी से।
इसमें बोला है गोष्ठी का पर्यायवाची, कहते हैं गोष्ठी लगी हुई है। गोष्ठी मतलब क्या होता है? कमेंट करो जल्दी जल्दी। सिक्स्थ नंबर, यूपीएसआई के लिए हिंदी बिल्कुल काम आएगी, चाहे आप टेट UPTET की तैयारी कर रहे हो, SUPERTET की तैयारी कर रहे हो, यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हो। एसआई वाले ज़रूर एकदम ध्यानपूर्वक देखा करें, क्योंकि हिंदी उसमें सौ नंबर की आती है। एसआई में हिंदी सौ नंबर की आती है, सौ में से अट्ठानवे नंबर लेके आना है, तो डेली क्लास ज़रूर देखा करो। डेली क्लास देखो, हो सके तो हिंदी का जो कोर्स है जिसमें कंप्लीट हिंदी है उसको ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। हो सके तो, नहीं भी ज्वाइन करोगे तब भी चलेगा, क्योंकि हिंदी मैंने यूट्यूब पे ऑलरेडी बहुत ढेर सारी बना रखी है वीडियो, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप पेड ही लो, ठीक है। तो टेट, एस टेट, यूपीएसआई हो गया, पेट हो गया, और कोई एग्जाम मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा कोई छुपता है या छूटता है। छठवें नंबर में सामने क्या बता दिया, सभा, क्या बात है, गोष्ठी। पहले के समय में क्या लगती थी, गोष्ठी लगती थी। गोष्ठी मतलब सभा लगती थी, पंचायत होती थी, उसको आगे ऐसे ही नाम दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, देखो 545 हो गए। <laughs> मेरे को ऐसे ही नंबर दिखते हैं आप लोग के सामने। सातवां नंबर, दिए गए विकल्पों में से वस्तु का बहुवचन शब्द बताना है। वस्तु, अगर वस्तु बोले तो क्या बोलते हैं, वस्तुएं बोलते हैं, वस्तुओं बोलते हैं। कहते हैं अपनी वस्तुएं लेके जाओ या अपनी वस्तुओं को लेके जाओ, क्या बोलेंगे जल्दी बताएंगे। हरियाणा पुलिस के लिए, पुलिस में हिंदी जो आती है कहीं बटी नहीं है। हिंदी एक बात बताओ आप लोग कि हिंदी एक ही जगह न रहती है, मतलब हिंदी का जो जैसे रहता है वही न रहता है। हिंदी में अलंकार जो है वो अलंकार ही रहेगा, रस जो है वो रस ही रहेगा, कारक जो है कारक रहेगा, संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण कुछ बदलेगा। जिस तरीके से अंग्रेजी कहीं नहीं बदलती है उसी तरीके से हिंदी कहीं नहीं बदलती है, उसी तरीके से संस्कृत कहीं नहीं बदलती। जो भाषा होती है वह कैसी होती है, स्थिर होती। मैथमेटिक्स स्थिर होती। कॉन्सेप्ट क्लियर है, निकाल ले जाओगे, ठीक है। रही बात लेवल की क्वेश्चंस की, तो हम लोग शुरू से लेके अंतिम तक का पूरा लेवल लेके चलते हैं, उसमें टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को। बताओ जल्दी से सातवें में क्या मिल गया, पहला, और कोई? चलो, मतलब मेजॉरिटी लेवल पे सभी लोग पहले नंबर पे कमेंट कर रहे हैं, माने पहला ही होगा। गुड। वस्तुएं। आठवां नंबर, दिए गए विकल्पों में से उत्थान शब्द का जल्दी से बताना है। दिए गए विकल्पों में से उत्थान शब्द का विलोम बताना है आप लोगों को, जल्दी से बताएंगे। दिए गए विकल्पों में से उत्थान का विलोम जल्दी से।
बहुत अच्छा। देखो, उत्थान मतलब क्या होता है? उत्थान का मतलब होता है जब किसी चीज़ का उत्थान हो जाए। मुझे एक ऐसा कुछ प्रॉपर शब्द नहीं मिल रहा, आप लोग पहले इसका उत्तर दीजिए तब मैं बताऊँ। किसी चीज़ का जब उत्थान होता है मतलब क्या होता है? उठता है, ठीक है, ग्रोथ करता है, तो उत्थान का विलोम क्या हो जाएगा? जब जाएगा कहता है अब तुम्हारा दिन पतन की ओर है, या उत्थान का विलोम पूछा है तो क्या हो जाएगा? सी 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 सी, पतन। पतन बोल रहे हो या पता नहीं बोल रहे हो? आगे एक आई लगा दीजिएगा तो पता नहीं हो जाएगा, है। चलो, जिसको पता है वे पतन बोले, जिसको पता नहीं है वो पता नहीं बोले, ठीक, स्पेलिंग सेम आ जाएगी। चले आगे, क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा। किसी की बात किसी और पर डालकर कही जाने के लिए कौन सा अलंकार है? मतलब बात वही है कि करे कोई और, है ना। मतलब जैसे कुछ खाने पीने का, जैसे घर में होता है कि हमारे खाने पीने का कुछ मन है, है ना, अब बीच वाला भाई है उसको कुछ खाना पीना है, अब वो बोल नहीं पा रहा है तो कह रहा है ये छोटू ऐसा बोल रहा था, ऐसा करने के लिए, है ना। तो इसके लिए कौन सा अलंकार लगेगा? किसी की बात किसी और पर डालकर कही जाए तो वहाँ पर क्या बनेगा? जल्दी से नाइन्थ नंबर, अन्य उक्ति है। अन्य उक्ति, इसमें अगर हम विच्छेद करके देखें, अन्य उक्ति, ठीक है, अन्य उक्ति में, तो अन्य उक्ति में यहाँ पर क्या है? अन्य उक्ति है, यानी किसी और की उक्ति को बताना, दूसरे की कही गई बात को बताना, क्या कहलाता है? अन्य उक्ति कहलाता है। अन्य उक्ति में संधि कौन सी है थोड़ा बताइएगा, मुझे लगता है कि आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज होंगे, बहुत लोग इसका गलत उत्तर देंगे, इस वजह से मैं पूछ रहा हूँ। अन्य उक्ति में जल्दी से बताएँ संधि कौन सी है, जल्दी से अन्य उक्ति की संधि बताइएगा कि इसमें आपको संधि कौन सी दिख रही है, जल्दी से बताएंगे क्या मिलेगा। संधि संधि संधि, अन्य उक्ति में संधि कौन सी है? यण संधि आ गया, पूरा चौपट कर दिए, इसीलिए मैं पूछा था, और कोई कारण नहीं था मेरा पूछने का, मुझे पता था ये बोलोगे। यण संधि कैसे होती है? यण संधि का नियम जानते हो? यण संधि में य और व कब आता है?
जैसे यहाँ ध्यान से देखो, सुधन आगतम, आगत लिख लीजिए मान लीजिए, ठीक। यहाँ पर उ है, यहाँ पर क्या है, आ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, मात्रा के बाद मतलब स्वर के बाद स्वर है यहाँ पर, ठीक है। उ के बाद यहाँ पर आ है। अब यहाँ पर इसलिए यहाँ पर यण संधि हो गई। सु का ये हमारा हो गया आधा स और ये क्या हो गया स्वा, तो यहाँ पर उ है तो इसका क्या हो जाता है, व लग जाता है, स्वागतम हो, स्वागत हो जाता है। अन्य उक्ति का विलोम मतलब विच्छेद करेंगे तो अन्य हमारा निकले क्या आएगा पहले तो अन्य प्लस उक्ति, तो इसमें यह ऑलरेडी दिया गया है, यह का मतलब हुआ यहाँ से अ निकल के आया, अ और उ कभी भी मिलेगा तो क्या बनेगा, ओ बनेगा। तो ये किसकी संधि है, ये गुण संधि है। ज़्यादा दिमाग लगा लेते हो तो यण संधि आ जाएगी, <laughs> ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। हाँ, ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो गलत कर जाओगे। चलिए आगे बढ़े। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करके रिक्त स्थान भरना है। इस ग्रंथ को इतिहास की डैश से भी एक महत्वपूर्ण रचना माना जाता है। इतिहास की, इतिहास की तुलना, इतिहास की दृष्टि या इतिहास की पन्ने। अच्छा, यहाँ से हम लोग लिंग के यहाँ पे जो जिस तरीके से लिखा गया है उसके आधार पर भी हम लोग बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर की लिखा है तो इतिहास के पन्ने होता है तो के पन्ने होता नहीं, इसलिए पहले कट गया। इतिहास और देखिए इतिहास की और से, तो और या और तो हो नहीं सकता, यानी दो तो कट गए, बचे हमारे पास तुलना और दृष्टि, तो इनमें से क्या होगा? हाँ, इसका बताइएगा दसवें नंबर में। गुड, इतिहास की दृष्टि, ठीक है, इतिहास की तुलना नहीं। इतिहास की तुलना किससे करेंगे? इतिहास की तुलना थोड़ी होती है। इतिहास अपने आप में हर किसी का एक अपना इतिहास होता है, आप लोग का अपना इतिहास होगा, कभी-कभी उस इतिहास को देख के मुस्कुराते होगे, याद करते होगे, फिर रोते भी होगे। ऐसा कभी आप लोग के साथ इतिहास होता होगा, प्यारा प्यारा मीठा मीठा सा। और इतिहास की दृष्टि से, ठीक है, इतिहास की दृष्टि से, तो इतिहास की तुलना ना होती है, इतिहास की क्या होती है, दृष्टि देखी जाती है। देखी जाओगो। भगवान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? भगवान का स्त्रीलिंग क्या बनेगा, जल्दी से बताइएगा। भगवान का स्त्रीलिंग, देखो देवी देवता वो अलग चीज है, लेकिन भगवान का क्या बनेगा ये आपको बताना है। ग्यारह नंबर, जल्दी से। बोलते नहीं माँ भगवती, क्या बोलते हैं? माँ भगवती, ठीक है, याद आया? भगवती, तो भगवती भगवान का क्या होता है स्त्रीलिंग? इस भगवान के लिए स्त्रीलिंग प्रयोग करते हैं भगवती के नाम से। आंसर मिला बी के साथ। कोई दिक्कत परेशानी रही नहीं होगी आप लोग के पास, इसलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। कितनी नावों में कितनी बार, ये किसकी रचना है और पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? पहले तो ये बता दो कितनी नावें कितनी बार, ये रचना किसकी है और क्या मिला था इस पे पुरस्कार के रूप में, जल्दी बताइएगा। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो UPTET पास हो गए होंगे, UPTET और CTET पास हैं, तैयारी कर रहे हैं SUPERTET की, SUPERTET की बैच चल रही है, ठीक है। जिनको भी ज्वाइन करना है सिंपल सा काम है, ऐप इंस्टॉल कर लो M S S C notes का, वहाँ पे स्टोर पर जाके चेक करोगे तो आपको मिल जाएगी चीज़ें। जल्दी बताएंगे। गुड नाइट सर आजमगढ़ से, यहाँ भी गुड नाइट होगी, प्रयागराज में भी गुड नाइट होगी, हर जगह से गुड नाइट हो जाएगी। चलिए बारह नंबर का उत्तर दीजिए। बारह नंबर का उत्तर क्या मिलेगा? पहला, वेरी गुड, ज्ञानपीठ पुरस्कार। कभी कभी प्रश्न आता है क्या ज्ञानपीठ पुरस्कार केवल हिंदी भाषा के लिए मिलता है? नहीं, संविधान में जितनी भाषाएं लिखी हैं उसमें जितनी भी भाषाएं हैं उसके साहित्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल जाता है, चाहे वो हिंदी ही अकेले नहीं, अंग्रेजी में भी मिल जाता है, तमिल में भी मिल सकता है, ठीक है, तो किसी भी भाषा में मिल सकता है जो हमारे संविधान में लिखी गई है। तेरह, घोंसला का बहुवचन क्या बन जाएगा? थोड़ा जल्दी से बताएंगे, चलो जल्दी से बताओ। ज्ञानपीठ पुरस्कार भगवती प्रसाद, वेरी गुड। इसका बताइएगा, अज्ञेय की। और कोई? चलिए जल्दी से बताइएगा अगला क्वेश्चन। आज मेरा नाम लो, राम कुमार, इतना प्यारा नाम है, आपका नाम तो पूरी दुनिया लेती है रोज सुबह सुबह। जिनका आषाढ़ का एक दिन था, किसका था आषाढ़ का एक दिन? घोंसला के लिए क्या बना दिए तेरह नंबर में? जल्दी बोलिएगा, तेरह में क्या मिलेगा? गुड, घोंसले है ना, घोंसलों नहीं होगा। बिंदी याद रखना है, बिंदी हमेशा घ पे रहेगी ना कि ल। आगे देखिए, बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, इस वाक्य में ज्यादा शब्द क्या है? देखो बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, है ना, बहुत ज्यादा बारिश हो रही, बहुत हो रही, बहुत ज्यादा हो रही है, तो ये क्या है?
चौदह नंबर पे पहुंचे अभी तक, जल्दी बताएं, थोड़ा तेज करेंगे। आषाढ़ का एक दिन, मोहन राकेश, बहुत सही। आप REET के अभी नाम ले लिया करो, हमें भी पढ़ने में मज़ा आता है। बिल्कुल REET का नाम मेरे दिमाग से निकल जाता है, पता नहीं क्यों निकलता है, बट बिल्कुल दुखी मत हुआ करिए। REET के लिए हिंदी बिल्कुल काम करेगी, क्योंकि हिंदी जो है चाहे राजस्थान से हो, चाहे हरियाणा से हो, चाहे बिहार से हो, चाहे यूपी से हो, चाहे कहीं से किसी भी राज्य से हैं, भारत के किसी भी कोने से पढ़ते हैं, चाहे उत्तराखंड से हैं, हिमाचल प्रदेश से हैं, नाम नहीं लेंगे ना तो अभी कहेंगे सर हिमाचल प्रदेश से हैं, बोल नहीं रहे आप हमारा नाम, तो हिमाचल प्रदेश से, उत्तराखंड से, ठीक है, तो जिस भी राज्य से आप सब हैं भारत के, हिंदी कहीं किसी भी एग्जाम में आती है तो यहाँ से काम आएगी। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही, इस वाक्य में ज़्यादा शब्द क्या था सबने बता दिया है, बी सी डी। अच्छा कंफ्यूज हो, डी क्रिया विशेषण, गुड। एक बात बताओ, क्रिया काहे हो जाएगी, सर्वनाम संज्ञा से कोई लेना देना था ही नहीं, आखिर बचा हमारे पास क्रिया विशेषण। अगर इस ऑप्शन में विशेषण होता तब तनिक के कुछ लोग कंफ्यूज ही आते, लेकिन ऐसा कोनो ऑप्शन है नहीं दिया है कि कंफ्यूजन हो, तो विशेषण है ये नहीं है, तो विशेषण से कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, तो यहाँ पे सीधे सीधे जाएंगे क्रिया की विशेषता बताने वाले को। अगला देखिएगा, इनमें से सही वाक्य पहचानना है। हमें परस्पर में, अच्छा हमें परस्पर में प्रेम से रहना चाहिए, वाह, हमें परस्पर प्रेम से रहना चाहिए, हमें परस्पर से प्रेम में रहना चाहिए, प्रेम में, वाह, प्रेम में रहना चाहिए, मैं तो प्रेम में मगन, तो प्रेम में रहना चाहिए, हमें परस्पर में प्रेम रखना चाहिए, वाह। एक बात बताओ, देखो परस्पर का मतलब ही होता है आपस में, परस्पर का अर्थ ही क्या हो जाता है, परस्पर का अर्थ ही हो जाता है आपस में, है ना। इसमें ऑलरेडी में छुपा हुआ है तो इस में की जरूरत नहीं है। देखा में में अगर बिंदी ना लगे तो वह बकरी वाला में में हो जाएगा। तो में और में, में और में दोनों में अंतर होता है। अंग्रेजी वाला में जानते हो ना, मई का महीना, वो में नहीं होता, वे होता है में। ये क्या है में, और ये क्या है में, ठीक है। बिंदी लगेगी तब है में माना जाता है, नहीं तो नहीं माना जाता है। इन वाला में है ये। तो आपस में, तो यहाँ जहाँ में लिखा हुआ है वो तो पहले कट गया, यानी पहला हो गया कट गया, ये कट गया। और परस्पर से यानी आपस से, ते भी से कट गया। तो हमें परस्पर प्रेम से रहना चाहिए। यहाँ पर क्या बनेगा पंद्रह में, बी बन जाएगा, करेक्ट आंसर, गुड। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखेंगे। सोलह नंबर का कह रहा है, तनिक देखते हैं क्या कह रहा है कि जहां अनेक व्यंजनों की एक बार स्वरूपतः वह क्रमशः आवृत्ति हो, एक बार आवृत्ति हो, ठीक बा, कितनी बार, एक बार, वहां कौन सा अनु, यहाँ प्रास लिखा है, ये च्यवनप्राश ना लिख दे यहाँ पे, वहां पे कौन सा अनुप्रास प्रयुक्त होगा। देखो अनुप्रास हम बता चुके हैं कितने प्रकार के होते हैं आपके, पांच प्रकार के, है ना। आ, चलिए रंजना जी ले लिया आपका लखीमपुर से। चलिए बताइए इसका उत्तर, जिसमें केवल एक बार प्रयोग होगा, इटावा से। चलिए पहले पढ़ेंगे, लास्ट में हम लोग डिस्कस कर लेंगे ना। मैं लास्ट में आज पूछूंगा आप लोगों से, आप लोग जहाँ जहाँ से होंगे मैं सबका नाम लूंगा, ठीक, लास्ट में अंतिम। अभी थोड़ा सा ये क्वेश्चन ज़्यादा है, क्वेश्चन नंबर सोलह तक ही पहुँच पाए हम लोग। सोलह का बताइएगा जल्दी से, सोलह का उत्तर क्या मिल जाएगा? पहला छेका अनुप्रास, यहाँ पे छेक लेता है, है ना, छेका अनुप्रास यहाँ पर क्या होता है? और वृत्तानुप्रास में, हाँ वृत्तानुप्रास में जब वृत्त हो, रिपीट हो, कई बार रिपीट हो, यहाँ पर एक ही बार बोला है, स्वरूपतः क्रमशः आवृत्त हो, वहाँ कौन सा अनुप्रास, यहाँ पर एक बार की बात कर रहा है, ठीक है, एक बार की बात है, वहां पर यहाँ पर छेका अनुप्रास होगा, ये याद रखिएगा आप लोग। अनुप्रास अलंकार मैंने पढ़ा रखा है, अलंकारें पढ़ा रखा है पूरा का पूरा, तनिक अलंकार सर्च करिएगा आप लोग यूट्यूब पे, जिनको भी अलंकार में दिक्कत है। प्लेटो प्रत्ययवादी या आत्मवादी दार्शनिक थे। प्लेटो के बारे में जानते हो ना, यहाँ पे प्लूटो होना चाहिए था, प्लेटो लिखा है, प्लेटो और प्लूटो दो नाम है। प्लूटो है जिसको हम लोग कहते हैं बौना ग्रह, प्लूटो, प्लूटो है, ये है प्लूटो, ये क्या है, बौना घर, बौना ग्रह कहते हैं इसको, सौरमंडल से बाहर कर दिया गया। बहुत लोग प्रश्न ये निकलता है कि बाहर कर दिया गया मतलब क्या, हम लोग के बस में था कि ऐसे उठा के बाहर कर दिए, घर से बाहर निकाल दिए, ऐसा नहीं होता। हम लोग अब उसको देखते ही नहीं, इग्नोर करते हैं, है ना। जैसे हम लोग कभी-कभी किसी को निकाल देते हैं और इग्नोर करते हैं ज़िंदगी से कुछ चीज़ों को, तो उसी तरीके से प्लूटो को इग्नोर कर दिया जाता है, मतलब उसको देखा जाता है लेकिन उसको बौना ग्रह के रूप में देखा जाता है, ठीक है। पहले जो उसका स्थान था ग्रहों के रूप में, अब उसको ग्रहों के रूप में नहीं गिना जाता। तो यहाँ पे प्लेटो है, बहरहाल प्लूटो नहीं, प्लेटो क्या है, एक विचारक थे, मनोवैज्ञानिक थे। आपको बताना है कि आत्मवादी दार्शनिक थे, इसमें त्रुटिपूर्ण या गलत वाला जो भाग है वे कौन सा दिख रहा है आपको, जल्दी से बताएंगे। सत्रह नंबर सी, दार्शनिक, दार्शनिक, दार्शनिक आत्मवादी थे। देखो प्रत्ययवादी या आत्मवादी थे, डायरेक्ट कर देंगे दार्शनिक, कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे दार्शनिक की स्पेलिंग ही यहाँ पे गलत लिखी है, है ना। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न विकल्पों में से सही वाक्य पहचानना है। पद्मावत के रचयिता तुलसी हैं, पद्मावत के रचयिता जायसी हैं, पद्मावत के रचयिता कबीर हैं, बिहारी है। जबरदस्ती बिहारी हमारे वही हैं, <laughs> जानते हो ना बिहारी को, बिहारी एकदम बिहारी हैं। और कबीर दास को, अच्छा कबीर दास को पद्मावत से क्या लेना देना, जो हमेशा कहते रहते हैं कि नारी की झाई पड़त अंधा होत बुझंग, कबीरा उसकी कौन गति नो नित नारी के संग। तो कबीर दास को तो पद्मावत से दूर दूर तक लेना देना नहीं है, जबरदस्ती पद्मावत में प्रेम प्रसंगों के बारे में पद्मावत है। तो जायसी जो है, है ना? जायसी या तो खुसरो, दो ही लोग हो सकते हैं जो ये सब काम निपटा सकते हैं। तो यहाँ पे जायसी, पद्मावत किसकी रचना है? जायसी जी की है, ठीक है। आगे देखिए, अंचल किस साहित्यकार का उपनाम है? अंचल उपनाम वैसे जैसे अज्ञेय है, हरिऔध है, उसी तरीके से अंचल किसका है ये बताना है आप सबको। सूर होके काहे घिघियात हो, कछु हरि भजन करो। उन्नीस नंबर का उत्तर दो जल्दी से। किसको कहते हैं? रामेश्वर शुक्ल। रामेश्वर शुक्ल अंचल, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन था? उन्नीस नंबर, सी आंसर। कुछ लोगों ने दिया है, कुछ लोगों ने नहीं दिया है। मलिक मोहम्मद जायसी पे भी कुछ लोग अटके हुए। विपुल मिश्रा, चलो आगे बढ़े। प्रस्तुत पंक्ति को पूर्ण करने के लिए आपको पकड़ना है इनमें से एक डैश मोतियों से डैश। ये बताएँगे किसकी पहेली है, ये मैं बोलता रहता हूं आप लोगों से, ये बताइएगा। ये मैं पहेली आप लोगों से बोलता रहता हूँ। मैं एक बार आपसे बोलते हैं आदिकाल में पहेलियाँ लिखने वाले कौन थे, खुसरो, है ना? तो उन्हीं की पहेली है जो हम बोलते रहते हैं। आप लोग को अगर याद हो तो बताइएगा। पूरा करिए जल्दी से। बीस नंबर क्या मिलेगा? चलो देखो, एक थाल मोती से जड़ा, सबके सर औंधा पड़ा। याद आया? आसमान, पहचानो बच्चों कौन? आसमान, ठीक है। आगे देखिए, मुकरी जानते हो कि नहीं? मोरा मोसे श्रृंगार करावत, आगे बैठ के मान बढ़ावत। नहीं, मेरा मेरे से श्रृंगार करावे, आगे बैठ के मान बढ़ावे। तो मुकरीम बोलती है कि वो कहती है इस सखी साजन, तो कहती है ना सखी सीसा। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है ये तो आप छोटा सा बच्चा भी बता देगा, है? आप लोग तो एकदम कहेंगे क्या प्रश्न आया है, वाह मजा आ गया। चलो थोड़ा एक बार वाह बोलिए, हैं? सर्वनाम, ये भी, ये भी वाह वाला प्रश्न है। एक बार जल्दी से वाह वाह कर लीजिए। अच्छे अच्छे प्रश्न मिले हैं आप लोगों को, सस्ते सस्ते, एकदम सस्ते मिल गए हैं, जैसे कहते हैं एकदम पानी वाला सस्ता है।
जल्दी से। क्या मिल गया? आप लोग देखो, पानी का नाम याद दिला दे, मुझे प्यास लगने लगी, मेरे पास पानी नहीं है अभी करंट सिचुएशन में, बताओ। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छः। और आप लोग तो दूर रहते हो, मैं ये भी नहीं कह सकता कि ये उठो जाओ पानी लेके आओ। <laughs> क्लास वास में अध्यापकगण कहते थे ना ऐसा कि जैसे क्लास में पढ़ा रहे हैं तो प्यास लग गई या कुछ भी हुआ तो जाओ बगल वाली क्लास से डंडा लेके आओ, जाओ यहाँ से पानी लेके आओ, ऐसा करके, तो ये भी नहीं कर सकते। अच्छा वाह क्या बात है, सब वाह वाह करने लगे, गजब। अब वाह वाह बोला था, वाह वाह करने लग गया कुछ लोग है। हिंदी की क्लास है, चलो इसको पढ़ो। आकाश पाताल के बीच में जो उन ये जो चिन्ह लगा है इसको क्या कहते हैं? इसको बहुत सिंपल से भाषा में कहते हैं योजक चिन्ह, जोड़े वाला चिन्ह। ठीक, क्या कहते हैं? योजक चिन्ह कहते हैं। आंसर मिलेगा सी के साथ। क्या हो जाएगा? योजक चिन्ह। आगे बढ़े, नई साड़ी है, इनमें से नई क्या है? वाह, ये फिर से वही वाह वाला प्रश्न आ गया। नई साड़ी है, नई क्या है? ये हमारा है गुणवाचक, गुणवाचक विशेषण। क्या है? गुणवाचक विशेषण। शुरुआत में थोड़े से आपको भारी भारी प्रश्न मिले थे ना, फिर यहाँ पे जब थोड़े से हल्के प्रश्न मिलेंगे तो वाह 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 वाह, मतलब वे तो वही हो जाता है कि जैसे कहीं गाड़ी चलाने जा रहे हैं, शुरुआत में मार ट्रैफिक मिल गया है, है ना, पीछे से कोई हॉर्न मारे पड़ा हुआ है, उधर दो लोग झगड़ा कर रहे हैं कि कैसे मेरी गाड़ी को छुआ दिए, उधर से गाय भी निकल रही है, उधर कोई कुत्ता भी आ रहा है, है ना, तो रेड लाइट हो रही है, फिर अचानक मिल जाता है हाईवे, वाह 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 क्या बात है, फिर दबा के निकालते हैं गाड़ी। उसी तरीके से पुराने चावल मुहावरे का कहते हैं तुम तो बड़े पुराने चावल हो। पुराने चावल माने समझते हो? पुराने चावल का मतलब हो जाता है बहुत ज़्यादा क्या हो, अनुभवी हो। ठीक है, पुराना चावल होना मतलब क्या है, अनुभवी होना। काफ़ी टाइम से जब रहता है तो पक जाता है, मतलब कहते हैं मेच्योर हो जाना, अनुभवी हो जाना। गुड। 26 नंबर, किस कवि को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया? देख रहे हो, गजब गजब उपाधियां हैं, है कि नहीं? किस कवि को? तो 26 नंबर का बताइएगा जल्दी से, फास्ट। क्वेश्चन नंबर 26 का बताइएगा उत्तर। 26 में क्या मिल जाएगा? जो हमारे पंत थे, ये ऋषभ पंत की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये सुमित्रानंदन पंत की बात कर रहा हूं। पंत बोल दिए, पता चला कह दो क्या अरे वही ऋषभ पंत ना, सुमित्रानंदन पंत, इनको मिला था। आगे देखिए, सागर सा गंभीर हृदय हो, गिर सा ऊंचा हो जिसका मन। सागर सा गंभीर हृदय हो, गिर सा ऊंचा हो जिसका मन, इसमें कौन सा अलंकार है? यहाँ पे सा सा है ना, जब सा सा दिख गया तो हमें पकड़ में आ गया कौन सा अलंकार हो जाएगा।
बताओ, आवाज ही नहीं आ रही। प्रश्न पढ़ दिया करिए, मुझे नहीं दिखता है। थोड़ा सा और अच्छे से ध्यानपूर्वक देखेंगे दिखा जाएगा, बाकी हम बोलते तो ही हैं। और लाइक वाइक नहीं करते हो आप सब, हैं 900 से ज़्यादा लोग हो अभी, लाइक की संख्या कम है आप लोगों की। ऐसी काहे काहे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बना के रखे हो। सत्ताईस नंबर का उत्तर दीजिएगा। सत्ताईस में क्या मिल गया? पहला उपमा, सा और सी कहीं भी दिख जाए, कई बार बताया है पहचानने का सबसे सरल तरीका, इससे सरल तरीका हो ही नहीं सकता। ये फालतू के वो जो परिभाषा है उसमें ना पढ़ के डायरेक्ट इसका उत्तर निकाल सकते हैं। इसमें बताइएगा, रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार मिलने के डैश में ब्रिटिश समाचार पत्रों में मिश्रित डैश हुई। जल्दी से मिश्रित, जल्दी से मिश्रित। देखो, रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार मिलने के, के संबंध में ब्रिटिश समाचार पत्रों में मिश्रित प्रतिक्रिया हुई, यानी रिस्पॉन्स मिला, रिएक्शन मिला। तो संबंध में और प्रतिक्रिया, बाकी सब तो हो नहीं सकता। मिलने के समाचार में मिश्रित उत्तेजना हुई, तो उत्तेजना काहे होगी भैया ब्रिटिशर्स को? प्रेम और खुशी तो हो ही नहीं सकती, है कि नहीं? भाषा रचना से कोई लेना देना नहीं था, तो मिला संबंध और प्रतिक्रिया। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कहता है, दिए गए विकल्पों में से केहरी शब्द का समानार्थी बताना है। केहरी, केहरी माने क्या होता है? देखो केहरी की बात करेंगे हम लोग, तो केहरी का मतलब क्या होता है जल्दी से बताइएगा। संबंध में प्रतिक्रिया, ठीक, इसका बताइएगा। उनतीस, ट्वेंटी नाइन मिला डी, वेरी गुड। केसरिया, केसरी मतलब शेर, शार्दुल। आखिरी प्रश्न देखो जल्दी से, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करके रिक्त स्थान बनाना है। इस घटना के बाद आजादी हासिल करने की इच्छा और जोर से उमड़ पड़ी, भनक पड़ी, गरज पड़ी, गुमराह पड़ी। गुमराह तो हो ही नहीं सकती, भनक थोड़ी पड़ती है, क्या होती है? उमड़ पड़ी, ठीक है। इच्छा कैसे हुई? उमड़ पड़ी, गरज पड़ी नहीं होगा, उमड़ पड़ी हो जाएगा, ठीक है। चलो आ जाओ जल्दी से, तुम लोगों का आज कमेंट देख लेते हैं। बड़े हो जाओ। चलिए अब बताइए कौन कौन से राज्य से हैं उमड़ पड़ी। अब साफ साफ आप लोग का नाम भी दिखाई देगा, मेरा नाम लो।
इस रिश्ते को मैं क्या नाम दूं। चलो सभी लोग लाइक वाइक कर दो जल्दी से, जितने भी लोग महाशय महापुरुष देख रहे हैं। Thank you. कुछ पूछना उछना हो तो बताएं। सोनभद्र झारखंड, क्या बात है, इतनी जल्दी ख़त्म। तीस प्रश्न थे, अभी इतना तेज भी मत बोलो कि निकल जाए। यूपी, हरियाणा, झारखंड और उत्तराखंड, जयपुर, राजस्थान, वेरी गुड, अलीगढ़, हरदोई, क्या है, सोनभद्र, नोएडा। आपकी हिंदी वीडियो बहुत अच्छी लगती है, बहुत बहुत धन्यवाद। उसमें तो बहुत छोटा दिख रहा है, मतलब बहुत तेज़ी से ऊपर भाग रहा है, मुझे यहीं पे देखना पड़ेगा। झारखंड, स्माइल बहुत अच्छी लगती है, क्या बात है। आप लोग भी ऐसा करो, अच्छे लगे। स्माइल करता हुआ हर इंसान प्यारा लगता है। हरियाणा, लखनऊ, प्रयागराज, वाह वाह, जय हो प्रयागराज। चलिए तो और बताइए। गुड नाइट, शुभ रात्रि सभी को, शुभ रात्रि। गुजरात, अहमदाबाद, गुजरात वाले भी वनडे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, क्या बात है। हिमाचल प्रदेश, यही मैं इंतज़ार कर रहा था, हिमाचल वाले आज कहाँ पीछे रह गए हैं। चलो, रायबरेली, यूपी के लिए ज़िले मुझे ज़्यादा दिख रहे हैं अभी। अयोध्या, अयोध्या जी बोला करो, है ना, अयोध्या, अयोध्या जी। चलो, बीकानेर, राजस्थान, झांसी, महाराजगंज, प्रयागराज, पीलीभीत, झारखंड, कानपुर, झांसी। खूब लड़ी मर्दानी, मतलब झांसी वाली रानी थी, वहीं से हो ना, क्या बात। कर्नाटका, लैंग्वेज बेस्ट है आपकी, लैंग्वेज भाषा बोली कह सकते हैं ना, ठीक। और एमपी को भूल गए, हाँ यार सही बात है, मध्य प्रदेश का नाम तो हमने उधर भी नहीं लिया था, भूले नहीं है, याद रहता, बस इधर उधर थोड़ा सा टहलने चला जाता है। आप लोग का नाम बैकग्राउंड में दिख रहा होगा, मैं इसीलिए एकदम फुल करके स्क्रीन लगा के रख दिया है ना। सबसे मस्त पढ़ाते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। ढोलपुर, एक ढोलकपुर था ना, ढोलकपुर जानते हो? देखते हैं कितने लोग ढोलकपुर जानते हो, जल्दी से कमेंट करना ढोलकपुर के बारे में।
बिजनौर, उत्तर प्रदेश, हरिद्वार, क्या बात, शिमला, हिमाचल प्रदेश, बहुत अच्छा। बाकी इसी तरीके से इसी उत्साह के साथ पढ़ते रहिए। डेली क्लास साढ़े नौ बजे चलती है, डेली क्लास ज्वाइन किया करें। और ऐसा नहीं है कि क्लास मत देखो, बस ऐसे ही देखते जाओ, तो क्लास भी देखा करिए, ठीक है। और, और बताइए, मैनपुरी कहाँ से हैं? आपकी बोली बहुत अच्छी है। हम प्रयागराज से हैं, हो सकता हो कि हमारी बोली भी प्रयागराज से संबंधित है, तो प्रयागराज का में मिठास थोड़ी सी ज़्यादा है, है ना। संतों की भूमि है, संतों की नगरी है, गंगा जी और यमुना जी का मिलन होता है, यहीं की पानी में भी एक मिठास हल्का सा होता है, तो है ना, तो इसलिए बोलियों में थोड़ा बहुत मिठास आ जाती है। चलिए, और कुछ? दिल्ली से, और दिल्ली वाले रह गए थे, हैं? धन्यवाद। इटावा से। चलो, बहुत अच्छा लगा, पूरा भारत अपने साथ जुड़ा रहता है, बहुत आनंद आता है। एक ही बार में पूरा भारत भ्रमण हो जाता है। तुम लोगों को देख लेते हैं तो लगता है हाँ पूरा विश्व भ्रमण, भारत भ्रमण कर लिए हैं, अब विश्व भ्रमण की बारी है, ठीक है। चलिए, और हिंदी पढ़ते रहिए, आगे बढ़ाते रहिए। हिंदी कोई बोरिंग सब्जेक्ट नहीं होता, कोई अच्छा सब्जेक्ट नहीं होता। ये तो कहिए कि भला हो एग्जाम वालों का कि हिंदी रख दिया, नहीं तो कोई भी हिंदी पढ़ना नहीं चाहता है। तो अच्छा है, हिंदी पढ़िए आप लोग और आगे बढ़ाइए, अपनी भाषा को आगे बढ़ाइए और अपनी भाषा में पूरा नंबर लेके आइए, ठीक है। ऐसा नहीं कि नंबर कम आ जाए, सबसे ज़्यादा नंबर हिंदी में आने चाहिए हमेशा सभी के, ठीक। चित्रकूट के घाट पे भई संतन के भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देहु रघुवीर, ठीक। चलो बरेली, ये बरेली वही है ना जहाँ पे झुमका उमका गिर गया था एक बार किसी का। चलिए, राजस्थान, चलो तो छुट्टी करते हैं फिलहाल, अभी आज के लिए हम यहीं पे समाप्त। शो कर रहा है भैया, सबका कमेंट शो कर रहा है, क्या इतना टेंशन लेते हैं, इतना बड़ा सा बोर्ड लगा रखा है, सबका कमेंट, सबका नाम बैकग्राउंड में दिख रहा है, ठीक है। कल साढ़े नौ बजे सब लोग उपस्थित रहेंगे, वादा रहा सबसे, है ना, वादा रहा आपसे मेरा। तो सब लोग कल आइएगा, साढ़े नौ बजे मिलते हैं कल, फिर से इसके आगे पढ़ेंगे, अगली प्रैक्टिस सेट करेंगे। और तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और बता दें, जितने लोग UPTET की तैयारी कर रहे हैं फिर से बता दें, केवल एक काम करना है, M S S S C notes app install कर लीजिए। UPTET की तैयारी करने वालों के लिए नई बैच लॉन्च हुई है, ठीक है। SUPERTET वालों के लिए भी कोर्स है, कोर्स चल रहा है, एडमिशन लीजिए, उसमें भी ले सकते हैं M S S C notes पे। यूपीएसआई वाले बच्चे जो मेरे परेशान हैं उनके लिए बता दूं कि हिंदी स्पेसिफिक वीडियोस आ जाएंगी, कल तक मैं बता दूंगा कि हिंदी की वीडियोस आप कहाँ से ले आ सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, UPTET SUPERTET वालों के लिए, UPTET वालों के लिए 21 मार्च से नई बैच शुरू होगी। जिनको एडमिशन लेना है जल्दी से जल्दी एडमिशन ले लें, जिससे फिर से पीछे ना हो, है ना। पुरानी वाली बैच फुल हो गई थी, उसको बंद करना पड़ा। उसके पीछे कारण ये था कि जितने नए एडमिशन आते थे उसमें क्लासेस काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, मतलब लगभग 24-25 दिन की क्लासेस हो गई हैं, तो इस वजह से पीछे हो जाएंगे कोई इसमें एडमिशन लेगा, तो इसलिए नई बैच लॉन्च हुई है। तो जिनको एडमिशन लेना है वे ले लें, 25 जुलाई टारगेट रख के आगे बढ़ेंगे, ठीक है। कैसे होगा? MS SSC notes Play store पर ऐप मिलेगा, वहाँ पे इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पे आपको UPTET का बैनर दिखेगा, वहाँ पे थोड़ा बहुत दिमाग लगाएंगे तो दिख जाएगा आपको, ठीक। बाकी वहाँ पे चैट का ऑप्शन है, चैट में पूछ सकते हैं। छुट्टी दी जाए अब, आज्ञा दीजिए आप लोग, प्रभु आज्ञा दीजिए। कल आपका सेवक आपके सामने फिर प्रस्तुत हो। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए।